Radhey Radhey. दोस्तों, Jagadguru Shri Kripalu जी महाराज के प्रशंसकों के दिमाग में अक्सर एक प्रश्न आता है कि उनके इस पंच तत्व के शरीर को छोड़ने के बाद उनकी गद्दी पर कौन बैठा है। और ये स्वाभाविक सी बात भी है, क्योंकि हम देखते हैं कि बाकी चार मूल जगत गुरुओं के इस संसार से जाने के बाद उनकी गद्दी चली आ रही है और कोई ना कोई योग्य महानुभाव उस पर आसीन है। तो फिर Kripalu जी महाराज की गद्दी किसे मिली और अब वहां कौन बैठा है? जवाब बड़ा सीधा सा है। Kripalu जी महाराज की गद्दी पर आज भी स्वयं Kripalu जी महाराज ही बैठे हैं। जवाब सुनने में अटपटा सा जरूर लगता है। हमने भी जब पहली बार सुना था, हमें भी ऐसा ही लगा था, पर हम अब कन्विंस हो गए हैं कि हाँ, वाकई उनकी गद्दी पर वे स्वयं ही आज भी बैठे हैं। हमें जैसे किसी अच्छे साधक ने समझाया, वैसे ही हम आपको भी बतला देते हैं। शायद आपको भी समझ आ जाए और ये असंभव सा लगने वाला कार्य शायद आपको भी संभव लगने लगे। पहले बात करते हैं जीसस क्राइस्ट की। जिस दिन उन्हें क्रूसिफाई किया गया था, उस दिन को गुड फ्राइडे के रूप में मनाया जाता है और ऐसी मान्यता है कि तीन दिन बाद वे पुनः जीवित हो गए और वो दिन रविवार का था, इसलिए उसे जीसस की याद में ईस्टर संडे के रूप में मनाया जाता है। बाद में भी कई अनुयायियों ने जीसस के साक्षात दर्शन प्राप्त किए। यही क्रिश्चियनिटी का आधार भी बना आगे चलकर। और देखिए, इस अलौकिक घटना को पूरा विश्व आज कैसी आस्था के साथ मनाता है। और इधर Kripalu जी महाराज के यहाँ इससे भी कहीं अधिक सैकड़ों विचित्र अलौकिक अनुभव साधकों को प्राप्त हैं, पर इनकी पूरी संस्था भी समुद्र के समान गंभीर है। कोई भी सत्संगी किसी तरह का इन चीजों का प्रचार लोगों में नहीं करता। कमाल की बात यह है कि पूरा विश्व Kripalu जी महाराज की ऐसी अलौकिकता से आज भी अनजान है। शायद इनके यहाँ गोपनीयता की ही रीति है। Kripalu जी महाराज के विषय में तो और भी बहुत कुछ ऐसे अनुभव उनके फॉलोअर्स को प्राप्त हैं, जिनसे उनकी परम आस्था है कि उनके सब कार्य आज भी Kripalu जी महाराज की कृपा से ठीक वैसे ही हो रहे हैं जैसे कि उनकी फिजिकल प्रेजेंस में हुआ करते थे। ऐसे में उनके सत्संगी अगर ये कहें कि उनकी गद्दी पर आज भी वही स्वयं विराजमान है, तो इसमें गलत ही क्या है। जिसको जैसा दिखाई देगा वो वैसा ही बतलाएगा।
Kripalu जी महाराज के शरीर त्यागने के बाद भी कई साधकों ने उनके साक्षात दर्शन ही प्राप्त नहीं किए, बल्कि मुश्किल घड़ी में उन्होंने उनकी नैया को भी अपनी कृपा से पार किया। और मजेदार बात यह है कि पूरा विश्व आज भी इस अलौकिक घटनाओं से अनजान है, क्योंकि चमत्कार को प्रणाम ये Kripalu जी महाराज ने कभी भी किसी साधक को नहीं सिखाया। उन्हें तो बस अपने अनुभवों को गोपनीय रखने की ही सदा हिदायत दी। इसीलिए ये सब बातें साधकों तक ही सिमट कर रह गईं। हाँ, लेकिन प्रकट रूप में Jagadguru Kripalu परिषद के सब कार्य Kripalu जी महाराज की तीन सुपुत्रियां बखूबी कर रही हैं, ठीक वैसा जैसा उनके गुरु एवं पिता ने चाहा। Kripalu जी महाराज के सिद्धांतों के अनुरूप ही सब साधना शिविर और सामाजिक उत्थान के कार्य उसी निष्ठा, प्रेम और भक्ति के साथ हो रहे हैं। तीनों सुपुत्रियां आज भी वही सब साधकों के बीच में बैठती हैं जैसा कि अपने गुरु एवं पिता के समय में वे किया करती थीं, और सभी साधकों को सेवा, साधना और भक्ति के लिए सदा प्रेरित करती रहती हैं। दिन रात परिश्रम करके सभी आश्रमों के संचालन का कार्य अटूट श्रद्धा और लगन से कर रही हैं और गुरु सेवा की अद्भुत मिसाल कायम कर रही हैं। कभी मौका मिले तो आप भी साधना शिविर में हिस्सा जरूर लें, क्योंकि स्वयं का अनुभव सबसे बड़ा अनुभव होता है। मनगढ़, जो कि Kripalu जी महाराज की जन्मभूमि है, वहां ऐसी पावन साधना स्थली है कि अगर आप सच्ची निष्ठा भावना से आएंगे तो आपको भी Kripalu जी महाराज की अद्भुत और सुखद उपस्थिति का अनुभव हो सकता है। और साथ ही आप अनुभव करेंगे ऐसा दिव्य रस जैसा कभी जीवन में अनुभव ना किया हो। कभी मौका मिला ऐसा तो चूकिएगा बिल्कुल नहीं। Radhey Radhey.